Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे Bragg's law के बारे में, जो कि x ray diffraction से रिलेटेड एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। So X-ray diffraction is a technique used for structural determination of any crystalline substance. So X-ray diffraction के बारे में मैंने अपने प्रीवियस वीडियो में डिस्कस किया है बहुत ही डिटेल से, आपको लिंक मिल जाएगा, आप प्लीज़ जाके उस वीडियो को पहले चेक कर सकते हैं। So basically x ray diffraction क्या होता है, एक प्रकार का टेक्निक है जिससे हम किसी भी क्रिस्टलाइन सब्सटेंस या किसी भी जो हमें मटेरियल जो हमको मिलता है उसका हम जो है स्ट्रक्चर डिटरमाइन कर सकते हैं, ठीक है, x ray diffraction टेक्निक का प्रयोग करके। So it is based on the concept of Bragg's law. तो ये हमारा जो x ray diffraction का जो कॉन्सेप्ट है ये Bragg's law के ऊपर बेस्ड है, इसलिए Bragg's law जो है हमारा x ray diffraction से रिलेटेड एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। So W L Braggs in 1930 saw that scattered radiation from a crystal behave as if the diffracted beam were reflected from a plane passing through points of the crystal lattice in a manner that makes, uh, this crystal lattice plane analogous to mirror. तो ये हमारा Bragg's law जो डब्ल्यू एल ब्रैग्स ने 1913 में ये जो है, अ, ये डिस्कवर किया था Bragg's law का। तो उन्होंने बेसिकली बता, क्या बताया था, ये जो है थ्योरी पोर्शन है, ये इसका जो है बेसिक डेफिनेशन आप समझ सकते हैं Bragg's law का। तो उन्होंने बेसिकली क्या बताया था कि कोई भी जो इंसिडेंट एक्सरे होगा, कि कोई भी इंसिडेंट एक्सरे जब किसी भी ये क्रिस्टल के, अ, लेयर से टकराएगा तो उसका वो जो है डिफ्रैक्ट हो जाएगा। अ, तो वो जिस, जिस कोण में, जिस थीटा में वो टकराएगा उसी थीटा में वो डिफ्रैक्ट होगा एक्सरे। ये जो है इसका इनका बेसिक पॉइंट था, अ, डब्ल्यू एल ब्रैग्स का। अ, तो कई लेयर से होकर गुजरेगा और जितने भी लेयर से होकर, अ, डिफ्रैक्ट होगा हमारा इंसिडेंट एक्सरे, अ, उतना ही, अ, जिस थीटा कोण पर जो है वो इंसिडेंट होगा उसी, अ, थीटा कोण पर ही वो डिफ्रैक्ट होगा, अ, एक्सरे। ये बेसिक, अ, Bragg's law का, अ, कॉन्सेप्ट था, ठीक है। अ, यहाँ पे जो ये क्रिस्टल लेटाइस प्लेन था, अ, क्या होता है कि अरेंजमेंट होता है ऑफ एन एटम, मॉलिक्यूल या ion of a crystal in a form of a space lattice. तो यहाँ पर क्रिस्टल लेटाइस का यही, अ, एक मीन, मीनिंग है। अ, अब Bragg's law का जो है हम, अ, इसका जो फॉर्मूला है उसको डिटरमाइन कैसे किया जा सकता है उसको डिटरमाइन करेंगे। So basically suppose a beam of x-ray falls on the crystal. Suppose जो, अ, एक्सरे बीम है हमारा, अ, एक्स वन और एक्स टू हमने माना है, तो, अ, falls on a crystal at glancing angle, जो थीटा है हमारा glancing angle, then some of the this rays will be reflected from the upper plate and some uh, at some same angle theta, ठीक है। तो ये हमारा एक्स वन एक्स टू जो हमारा इंसिडेंट एक्सरे है, जब ये हमारे, अ, जो हमारे क्रिस्टल पर टकराएँगे तो उसी उसी ग्लांसिंग एंगल थीटा का निर्माण करेंगे, ठीक है, बनाएँगे। फिर उसके बाद ये जो रेस होगा रिफ्लेक्ट हो जाएगा upper plate at a same angle, ठीक है, सेम एंगल पर। तो बेसिक कॉन्सेप्ट है। आ, तो यहाँ पे देखिए जब ये हमारा पहला रिफ्लेक्टेड जो एक्सरे है जब इसको हम नीचे बढ़ाएँगे तो एक प्रकार का हमारा एंगल बनेगा, एक कोण बनेगा। तो यहाँ पे दो एंगल हमको मिलेंगे। So here angle will be, ठीक है, पहला एंगल है हमारा ए डी और बी, ये ये थीटा यहाँ पे, तो equal to theta, and second angle is C D and B, ठीक है। ये तो यहाँ पे बेसिकली ये एक्स वन एक्स टू जो है हमारा इंसिडेंट एक्सरे है, ये Y one Y two diffracted, ठीक है, एक्सरे है, और ये एक ए पॉइंट है, ये डी पॉइंट, ये सी और ये बी पॉइंट, ठीक है, ये बी पॉइंट है हमारा, इसको नेम की नेम दे दिए हमने, जिससे हम जो है इसका फॉर्मूला निकालेंगे। सो बेसिकली जब एक्स एक्स वन और एक्स टू जो हमारा इंसिडेंट एक्सरे अपर लेयर के इस क्रिस्टल से और नीचे के क्रिस्टल से टकराएँगे, उसके बाद ये डिफ्रैक्ट होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे जब इसको बढ़ाएँगे तो एक एंगल बनेगा, तो पहला एंगल हमारा बनेगा ए डी बी, जिसका थीटा बराबर theta, and C D B बराबर भी थीटा ही बनेगा, ठीक है, यहाँ भी थीटा और यहाँ भी थीटा। तो यहाँ पे अब कुछ पॉइंट्स हैं, जैसे कि एक्स वन डी जो हमारा है, ये एक्स वन और डी जो है हमारा एक्स टू और बी, या सॉरी, ये जो हमारा एक्स वन डी है और ये एक्स टू बी दोनों बराबर है। उसी प्रकार हमारा ये वाई वन डी और वाई टू सी जो है बराबर है। तो यहाँ पे पाथ डिफरेंस जो होगा हमारा ए बी और बी सी, ये भी बराबर होगा, ठीक है। तो पाथ डिफरेंस जो A B plus B C, ये, ये जो ये हमारा, ये तो हमने आ, बताया कि X one D equal to X two A and Y one D equal to Y two C. So path difference, path difference जो है हमारा A B plus B C, ये हमारा first equation. So path difference is defined as an integral multiple of wavelength, जिसे हम डिफाइन करेंगे एन लैम्डा से, ये हमारा सेकेंड इक्वेशन है। सो एन लैम्डा बराबर हमारा A B plus B C. तो हमारा जो पाथ डिफरेंस है, पाथ डिफरेंस को हम एन लैम्डा से डिनोट करते हैं, तो एन लैम्डा बराबर हमारा A B plus B C होगा। यहाँ पे हमारा साइन थीटा बराबर होगा L upon H, length of the perpendicular area, और ये हमारा हाइपोटेनस, ठीक है। तो ये जो है हमारा एक फॉर्मूला समझ सकते हैं आप, साइन थीटा बराबर हमारा होता है length of the perpendicular area upon H बराबर होता है हमारा हाइपोटेनियस। तो यहाँ पे हमारा फर्स्ट एंगल लेंगे ए डी बी, ठीक है, ये हमारा फर्स्ट एंगल है हमारा ए डी बी, ठीक है। तो हमारा फर्स्ट एंगल लेंगे जहाँ पे साइन थीटा बराबर A B upon D B होगा, मतलब ए बी बराबर हमारा होगा length of the perpendicular area. तो यहाँ पे जब इस आ, ये हमारा एंगल, ये जो इस ए डी बी में हमारा ए बी, ए बी जो हमारा length of the perpendicular area का लेंथ है, ये पाथ लेंथ। उसके बाद हमारा डी एंड बी, ये हमारा हाइपोटेनस है, ठीक है, यहाँ का। तो ये जब हम पहला कोण हम लिए हैं उसमें ये हमारा एल और ये एच, उसके बाद यहाँ पे क्या हो जाएगा, आ, ये त्रिगुणा जो भी है बेसिक मैथ्स यहाँ यूज होगा, A B equal to D B into sine theta, तो A B equal to D sine theta. यहाँ पे देखिए डी बी जो है हमारा, यहाँ पे जो हमारा डी और बी जो है हमारा जो हाइपोटेनियस है, इसको जो है डी से भी हम डिफाइन कर सकते हैं। डी हमारा इंटर, इंटर इंटरप्लेनर डिस्टेंस है, ठीक है, तो यहाँ इसको हम डी से भी डिनोट कर सकते हैं यहाँ, इसलिए हमारे यहाँ पे होगा A B equal to D sine theta, ये इक्वेशन फोर है हमारा। उसके बाद सेकेंड जो हमारा है डायग्राम में, सेकेंड हमारा सी डी बी जो एंगल है हमारा, उसमें साइन थीटा बराबर जो length of the perpendicular C B होगा और जो हमारा हाइपोटेनस होगा वो डी बी होगा। तो डी बी बराबर हमारा इसको डी से भी डिनोट कर सकते हैं। तो उसी प्रकार C B equal to D B into sine theta, तो C B equal to D sine theta, ये हमारा फिफ्थ इक्वेशन हो गया। अब जब हम from the equation number third, जो हम हमारा जो थर्ड इक्वेशन था N lambda equal to A B plus B C, तो जब हम उसको अप्लाई करेंगे, ए का मान आ, ए बी, ए बी का मान रखेंगे D sine theta plus C B का मान रखेंगे डी साइन थीटा, तो ये हमारा एन लैम्डा इक्वल टू ये, ये दो डी है इसलिए टू डी साइन थीटा भी होगा। ये हमारा BRAGG'S equation निकल, आ, ये हमारा BRAGG'S equation निकलता है, ठीक है। तो इस प्रकार से हम BRAGG'S equation को जो है निकाल सकते हैं by using this method. And ये जो हमारा ये जो है बेसिक कॉन्सेप्ट यहाँ पे होगा, उसके बाद यहाँ पे जब एंगल बनाएंगे तो हमारा BRAGG'S equation निकलेगा। I hope कि आपको समझ में आया होगा। तो यहाँ पे जो हमारा BRAGG'S equation निकलता है, यहाँ पे हमारा एन होगा ऑर्डर ऑफ द डिफ्रैक्शन, ठीक है। यहाँ पे आ, आ, ये order of the diffraction denote करता है हमारा एन, लैम्डा हमारा wavelength of the x ray का जो वेवलेंथ होगा, ये डी इंटरप्लानर डिस्टेंस, ठीक है, और ये आ, आ, जो थीटा है ये ग्लांसिंग एंगल होगा, जिसमें साइन थीटा बराबर जैसे जीरो का मान जीरो थीटा का मान जीरो होगा, थर्टी थीटा का वन अपॉइंट टू होगा, फोर्टी फाइव का वन अपॉइंट रूट टू होगा। तो ये इसके कुछ मान होंगे। तो ये जो हमारा BRAGG'S equation है ये मेन इंपॉर्टेंट है, हमारे जो न्यूमेरिकल्स क्वेश्चन होंगे उसमें ये बहुत इंपॉर्टेंट है, हमको ये फॉर्मूला याद रखना है, N lambda equal to two D sine theta. Bragg's equation give the relationship between wavelength, तो इस प्रकार इसको हम डिफाइन भी कर सकते हैं कि Bragg's equation gives the relationship between wavelength of the X-ray lambda, interplanar distance in crystals, angle of the reflection theta. तो इस प्रकार इसको हम डिफाइन भी कर सकते हैं। अब हम इसी फॉर्मूला का यूज करके जो है एक uh, न्यूमेरिकल क्वेश्चन जो है सॉल्व करेंगे, जिससे आपको बेसिक आइडिया हो जाए कि जो BRAGG'S equation से किस प्रकार से रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं। इस प्रकार के क्वेश्चन जो हमारे Semester Exam के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ हमारे जो C S I R NET exam के क्वेश्चंस के लेवल भी इसी प्रकार होते हैं। So basically numericals on the Bragg's law, पहला क्वेश्चन है हमारा, the utilize reflecting plane of lithium fluoride L I F crystals has a D value of 2.014 uh, Angstrom. Calculate the wavelength of second order diffracted line which has value of 15.1 degree. तो ये हमारा थीटा का मान दिया गया है, ये हमारा इंटरप्लेनर जो डिस्टेंस होता है डी का वैल्यू दिया गया है 2.014 एंगस्ट्रॉम, और ये हमारा लिथियम फ्लोराइड का का जो है हमको okay wavelength of the second order wavelength हमको इसको निकाल इसका निकालना है, ठीक है। तो यहाँ पे सॉल्यूशंस के लिए हमको पहला इंपॉर्टेंट हमारा ब्रैग फॉर, BRAGG'S formula हमको याद होना चाहिए, N lambda equal to two D sine theta. तो यहाँ पे कुछ डाटा दिया गया है, एन हमारा दो दिया गया है, सेकेंड ऑर्डर, सेकेंड ऑर्डर का जो हमारा यहाँ पे सेकेंड ऑर्डर डिफ्रैक्शन है तो एन बराबर दो होगा, डी का मान हमारा दिया गया है इंटरप्लेनर डिस्टेंस टू पॉइंट या two point zero one four angstrom and theta का मान फिफ्टीन पॉइंट वन एंगस्ट्रॉम। तो यहाँ पे एन हम यहाँ फार्मूला यूज करेंगे, फार्मूला लगा देंगे N lambda equal to two D sine theta. तो यहाँ पे लैम्डा हमको वेवलेंथ निकालना है, तो lambda equal to two D sine theta upon N, N का मान टू है तो लैम्डा इक्वल टू यहाँ पे हम मान रख देंगे, सॉरी वन एंगस्ट्रॉम है, फिफ्टीन पॉइंट वन एम या वन डिग्री, सॉरी ये एंगस्ट्रॉम नहीं है, theta equal to fifteen point one degree. तो ये हम फॉर्म साइन थीटा के जगह इसका मान रख लेंगे। उसके बाद साइन 15.1 ये हम लॉग टेबल देखेंगे तो हमको इसका मान पता चलेगा कि 0.767 होता है। ये हमको एंगस्ट्रॉम में निकालना है, तो यहाँ पे टू इंटू यहाँ पे टू इंटू डी का मान हमारा रखेंगे, आ, उसके बाद इंटू साइन थीटा का मान रख देंगे, साइन थीटा का मान यहाँ पे रखेंगे, उसके बाद साइन 15 का मान यहाँ रखेंगे, ये टू टू कैंसिल हो जाएगा यहाँ से। आ, उसके बाद ये एंगस्ट्रॉम में बचेगा। उसके बाद दोनों को जब हम गुणा करेंगे तो लैम्डा का मान हमारा one point five four five four four angstrom निकलेगा। तो बेसिकली इस, ये को इस टाइप से क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए हमको लॉग टेबल दिया जाएगा, तो ये लॉग टेबल यूज करके ही हम साइन 15.1 का मान यहाँ से पता कर सकते हैं। तो ये कुछ बेसिक टाइप के न्यूमेरिकल्स क्वेश्चन हैं BRAGG'S law से रिलेटेड। आई होप कि आपको समझ में आया होगा और आपके लिए यूजफुल भी हुआ होगा। ये uh, जो है MSc Sem.exam के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट नोट्स हैं। uh, तो आई होप कि आपके खुद के नोट्स बनाने के लिए हेल्पफुल हो। अगर हेल्पफुल है तो प्लीज़ सपोर्ट कीजिए, like share and subscribe to my channel and thank you so much for watching.